ईसवी सोलह सौ सत्तावन अट्ठावन में Shahjahan के पुत्रों में हुए उत्तराधिकार के युद्ध में रौशनआरा ने Aurangzeb का साथ दिया था, जिसके कारण Aurangzeb को इस खूनी संघर्ष में विजय प्राप्त हुई थी। Aurangzeb रौशनआरा द्वारा किए गए इस उपकार को भुला नहीं सकता था, इसलिए उसने बादशाह बनते ही रौशनआरा को पांच लाख रुपए इनाम में दिए तथा उसे शाह बेगम बना दिया। कुछ ही समय में सल्तनत में रौशनआरा का रुतबा इतना बढ़ गया कि अंग्रेज यात्री ट्रेवेनियर ने उसे ग्रांड बेगम लिखा है। कुछ समय पश्चात रौशनआरा के मन में दौलत एवं सत्ता पाने की भूख बढ़ गई। इस हवस के चलते वह उन कामों में भी हस्तक्षेप करने लगी जो उसके अधिकार क्षेत्र से बाहर थे। ईस्वी सोलह सौ बासठ में जब Aurangzeb गंभीर रूप से बीमार पड़ा तो रौशनआरा ने Aurangzeb की शाही मुहर हथिया ली और उसके बल पर मुगल अमीरों एवं राजपूत सरदारों को धमकाने लगी। रौशनआरा ने Aurangzeb की बीमारी की बात छिपाने के लिए Aurangzeb के महल के बाहर अपने विश्वस्त सिपाहियों का पहरा बैठा दिया तथा किसी को भी Aurangzeb से मिलने की मनाही कर दी। यहाँ तक कि वह Aurangzeb की चारों बेगमों दिलरास बानो, नवाब बाई, औरंगाबादी महल तथा उदयपुरी महल को भी Aurangzeb के कक्ष में नहीं जाने देती थी। इस कारण Aurangzeb की बेगमें रौशनआरा के खिलाफ हो गई। हालांकि रौशनआरा ने Aurangzeb के बीमार होने की बात सबसे छुपाई थी, किंतु Aurangzeb के चारों शहजादों सुल्तान मोहम्मद, जहांदार शाह, आजम शाह तथा मुअज्जम शाह को बादशाह के बीमार होने की बात पता चल गई। जब Aurangzeb काफी बीमार हो गया तो रौशनआरा ने अपने विश्वास के मुस्लिम अमीरों तथा राजपूत सरदारों को पत्र लिखकर उन्हें शहजादे आजम के पक्ष में तैयार रहने के लिए कहा, ताकि यदि Aurangzeb की मृत्यु हो जाए तो शहजादे आजम को अगला बादशाह बनाया जा सके। शहजादा मुअज्जम को इन पत्रों के बारे में पता चल गया। उसने इस बात की शिकायत अपनी मां नवाब बाई से की। बेगम नवाब बाई आग बबूला हो गई और वह ये कहते हुए Aurangzeb के कमरे में घुस गई कि रौशनआरा जो कुछ भी कर रही है गलत है, क्योंकि बादशाह Aurangzeb अभी जीवित है और स्वस्थ है। इस पर रौशनआरा ने नवाब बाई के बाल पकड़कर उसे Aurangzeb के कक्ष से बाहर निकाल दिया। जब कुछ माह बाद Aurangzeb स्वस्थ हुआ तो शहजादे मुअज्जम ने बादशाह को बताया कि रौशनआरा ने किस प्रकार शहजादे की मां को अपमानित किया है तथा उसे बालों से पकड़कर घसीटा है। इस पर Aurangzeb बहन रौशनआरा से नाराज हुआ तथा उसने रौशनआरा को सबके सामने फटकार लगाई।
नवाब बाई बेगम के कहने से औरंगजेब ने रौशनआरा से शाही मुहर वापस ले ली। इसके बाद औरंगजेब और रौशनआरा के संबंध कभी भी सामान्य नहीं हुए, किंतु कोई विकल्प नहीं होने के कारण औरंगजेब ने उसे शाही बेगम के पद से नहीं हटाया। जब ईस्वी सोलह में Jahanara ने शाह बेगम बनना स्वीकार कर लिया तो औरंगजेब ने रौशनआरा को अपने दरबार से निकाल दिया। अब रौशनआरा के लिए लाल किले में रहना असंभव हो गया। वह उन्हीं शाही बेगमों के बीच उपेक्षित शहजादी की तरह कैसे रह सकती थी, जिन्हें वह विगत नौ सालों से कठोर अनुशासन में रखती आई थी। रौशनआरा ने औरंगजेब से कहा कि मुझे राजधानी दिल्ली से बाहर घने जंगल के बीच एक महल बनवाने की अनुमति दी जाए। मैं अपना शेष जीवन दुनिया के जंजालों से दूर रहकर ऊपर वाले की खिदमत में गुजारना चाहती हूँ। औरंगजेब ने रौशनआरा को उसी क्षण इसकी अनुमति दे दी, क्योंकि वह स्वयं भी चाहता था कि रौशनआरा किसी तरह लाल किले से दूर चली जाए ताकि Jahanara बिना किसी बाधा के अपना काम कर सके। वास्तव में रौशनआरा मुगलिया सल्तनत के राजनीतिक मंच पर अपनी पारी खेल चुकी थी और अब समय आ गया था कि वह मुगलिया राजनीति के मंच से अदृश्य हो जाए। किंतु धन और सत्ता की भूखी रौशनआरा इस बात को समझ नहीं पाई। उसने प्रकट रूप से तो दिखाया कि वह सांसारिक मोह माया से दूर जा रही है, किंतु सत्ता और धन के प्रति उसकी लालसा अभी नष्ट नहीं हुई थी। उसने बादशाह औरंगजेब की शाही मुहर फिर से चुरा ली और चोरी छिपे उसका दुरुपयोग करने लगी। जब कुछ ऐसे शाही फरमान औरंगजेब के सामने आए जिन पर बादशाह की मुहर तो थी, किंतु वे बादशाह ने जारी नहीं किए थे, तो औरंगजेब को रौशनआरा पर संदेह हो गया। उसने रौशनआरा को बुलाकर भला बुरा कहा। इस पर रौशनआरा ने औरंगजेब के पुत्र शाह आजम के साथ मिलकर औरंगजेब के विरुद्ध षड्यंत्र रचा ताकि औरंगजेब की जगह शाह आजम को बादशाह बनाया जा सके। औरंगजेब को बहन रौशनआरा के इस षड्यंत्र का पता चल गया और वह रौशनआरा से छुटकारा पाने का उपाय सोचने लगा। उसने जंगल के बीच मकान बनाकर रह रही रौशनआरा को धीमा जहर दिए जाने की व्यवस्था की ताकि शाही हरम की औरतें, दरबारी अमीर और आम रियाया कभी भी इस बात को न जान सके। धीमे जहर के प्रभाव से रौशनआरा ईस्वी 1671 में मर गई। दिल्ली के रौशनआरा बाग में उसका मकबरा बनाया गया, जिसे अब बारादरी के नाम से जाना जाता है। इस बारादरी के बीच में मिट्टी की एक कब्र है, जिसमें दफन रौशनआरा की देह आज भी कयामत होने का इंतजार कर रही है, ताकि खुदा उसके कर्मों का हिसाब करके उसके साथ न्याय कर सके।
रौशनआरा की कब्र पर कोई छत नहीं बनाई गई है, ताकि रौशनआरा की रूह को कयामत के दिन कब्र से बाहर निकलने में कोई कठिनाई न हो। इस कब्र के चारों ओर सफ़ेद संगमरमर का एक कटहरा बनाया गया है, जो इस कब्र के शाही कब्र होने की घोषणा करता है। रौशनआरा ने Agra में एक नगर बसाया था, जिसे अब रौशनआरा मोहल्ला कहा जाता है, और यह Jahanara द्वारा Agra में बनवाई गई जामा मस्जिद के ठीक पीछे स्थित है। जब रौशनआरा की मृत्यु हुई तो औरंगजेब ने उसके लिए शोक मनाया। अगली कड़ी में देखिए, लाल किले में मुगल शहजादियों के विवाह की शहनाइयां फिर से बजने लगी।